हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए पार्ट शुरू, पार्ट टू शुरू करते हैं। तो पार्ट टू शुरू करने से पहले आप पार्ट वन देख लीजिए इस चैप्टर का, functions of an ecosystem, और Vysh IAS को सब्सक्राइब कीजिए, इन वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। तो पार्ट टू से शुरू करते हैं, बायोजियो केमिकल साइकिल। तो जो एनर्जी फ्लो होता है और न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनका जो सर्कुलेशन किस तरह से होता है, उस सर्कुलेशन पे ही क्या डिपेंड करता है कि किसी भी ECOSYSTEM में जो ऑर्गेनिजम्स है वो कितने रहेंगे, मतलब अबंडेंस, अबंडेंस मतलब कितने ज़्यादा रहेंगे, कितने भरपूर रहेंगे, और उनका मेटाबॉलिक रेट। और हमें पता है मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिज्म के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है, इसलिए मेटाबॉलिक रेट भी क्या रहेगा और कॉम्प्लेक्सिटी मतलब उस, उस ECOSYSTEM में किस तरह के, अम, लिविंग ऑर्गेनिजम्स ये सब रहेंगे, तो ये सब एनर्जी फ्लो पे डिपेंड करता है। तो जो एनर्जी फ्लो होता है ये एनेबल करता है, मतलब ये, अ, ये क्या करता है, जो बा-, बहुत सारे जो, जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो उन्हें मतलब एनर्जी इसलिए चाहिए होती है ताकि वो अपने जो वेरियस काम है, मतलब अपने जो, जो भी फंक्शन है डेली के का, जो भी काम है वो कर सकें, ठीक है। और क्योंकि ये एनर्जी होती है वो हीट के तौर पे लूज़ होती रहती है, ये भी हमने पहले डिस्कस किया है कि, कि क्यों ही-, हीट के तौर पे लू-, लूज़ होती है, मतलब ठीक है, तो एनर्जी बीच में लूज़ होती है। लेकिन जो न्यूट्रिएंट है वो ऐसे यूज़ नहीं होते हैं, इंस्टेड वो क्या होते हैं, रिसाइकल होते रहते हैं पूरा, उनका एक साइकिल बनता है और वो रिसाइकल होते रहते हैं बार बार, तो यूज्ड अप नहीं होते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, जैसे हम जो, अ, हमें ह्यूमन बींग्स हैं, हम लोग एलिमेंट्स, कितने सारे एलिमेंट्स होते हैं, एटम्स, बहुत सारे मिलियन एटम्स ऑफ एलिमेंट्स को हम, हम जब सु-, हम क्या करते हैं, ब्रीथ करते हैं, हम सांस लेते हैं, तो हम इन सब एलिमेंट्स को अपने अंदर लेते हैं, इनहेल करते हैं, और यही एलिमेंट्स हमारे एंसेस्टर, हमारे पूर्वज ने भी इन्हें, इन्हें ही ब्रीथ किया होगा, ठीक है, तो इन्हें ही, इन्हीं एलिमेंट्स को उन्होंने भी इनहेल किया होगा, तो यही बता रहे हैं। फिर आता है carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen and phosphorus, ठीक है। तो ये होते हैं ना, ये कुल, ये मिला के जो बॉ-, जो हमारी बॉडी है, इन ऑर्गेनिजम्स की बॉडी है, उसका 97% मास बनाता है ये एलिमेंट्स मिलके, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फॉस्फोरस। फिर आता है जो, और जो मोस्ट ऑफ द बॉडीज़, मतलब जो इस ECOSYSTEM में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनके जो बॉडी का 95% मास जो होता है वो इन्हीं एलिमेंट्स के द्वारा बनता है, तो इसलिए ये एलिमेंट्स ज़रूरी होते हैं और इसीलिए हम इनका साइकिल पढ़ रहे हैं। पहला है न्यूट्रिएंट साइकिल। तो न्यूट्रिएंट साइकिल में क्या है, ऑब्वियसली नाम से पता चल रहा है कि साइकिल कैसे मूव होते हैं फ्रॉम फिजिकल ENVIRONMENT, ENVIRONMENT मतलब एबायोटिक से लेकर बायोटिक कंपोनेंट्स में कैसे ये साइकिल, ये मतलब ये जो न्यूट्रिएंट्स है कैसे घूमता रहता है, सिर्फ उसी को बताया गया है यहाँ पे। तो इसी को फिजिकल ENVIRONMENT में, इन फिजिकल ENVIRONMENT से ये लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है, तो कैसे होता है, जैसे यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया हुआ है कि जो प्रोड्यूसर है, प्रोड्यूसर हमारा ग्रीन प्लांट्स है, यहाँ पे एग्जाम्पल्स क्या है, algae, algae, lichen and green plants. ये मर जाते हैं, डिकम्पोज हो जाते हैं, तो ये फिर सॉइल में चले जाते हैं, इनमें जो न्यू-, जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं। और वही अगर उसे कोई खा जाए, कोई कंज्यूमर खा जाए एनिमल, तो वो भी मरेगा और फिर वो डिकम्पोज हो जाएगा। और यहाँ पे भी ये दिया हुआ है इसी प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर का जो है वाटर और I am sorry यहाँ से शुरू हो रहा है, जो डिकम्पोज होता है, डिकम्पोज होने के बाद डिकम्पोजर्स क्या करते हैं, डिकम्पोज हो जाता है, ये जो प्लांट हो रहा है डिकम्पोज हो रहा है, उसके बाद फिर वो सॉइल में चला जाता है और फिर सॉइल से फिर वो प्लांट ही उसे ले लेता है, क्योंकि सॉइल में ही सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, इसीलिए तो वहाँ पे रूट्स होते हैं, तो रूट के थ्रू ये जो मिनरल्स है फिर से जाके सर्कुलेट हो जाते हैं, तो इस तरह से साइकिल बनता है। अब रिप्लेसमेंट के बेसिस पे, क्योंकि यहाँ पे रिप्लेस होता रहता है, बार बार रिप्लेस होता रहता है, तो उसके बेसिस पे कितनी जल्दी होता है उस बेसिस पे दो साइकिल्स बनाए गए हैं। जैसा है पहला है परफेक्ट और दूसरा इम्परफेक्ट। पहला परफेक्ट में क्या है कि जो न्यूट्रिएंट्स है वो जल्दी जल्दी जैसे ही वो यूटिलाइज होते हैं, जैसे ही यूज होते हैं, उसी वैसे ही फास्ट ही उसी उतने ही जल्दी ये रिप्लेस हो जाते हैं। लेकिन जो सेडिमेंट्री होता है उसमें क्या होता है, वो लॉक्ड हो जाते हैं और ब्लॉक्ड होने की वजह से क्या होता है, वो तुरंत इमीडिएटली रिसाइकल नहीं होते हैं, तो इसलिए टाइम लगता है, इसलिए इसे इम्परफेक्ट साइकिल बोलते हैं। और रिजर्वायर के बेसिस पे, मतलब रिजर्वायर मतलब ऐसी जगह जहाँ पे बहुत इकट्ठा इकट्ठा होता है, ठीक है, तो एनर्जी जहाँ पे इकट्ठी होती है, जैसे एलिमेंट्स यहाँ पे मान लीजिए कहाँ पे इकट्ठा है तो उसे रिजर्वायर बोलते हैं। तो उस रिजर्वायर के हिसाब से दो दो साइकिल्स डिवाइड किए गए हैं, गैसियस और सेडिमेंट्री। अब गैसियस में क्या होता है, एटमॉस्फेयर एटमॉस्फेयर या फिर हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रोस्फीयर एटमॉस्फेयर मैंने पिछले चैप्टर में अच्छे से आपको समझाया था। और जब भी आप ये एनवायरनमेंट पढ़ रहे हो तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसे ज्योग्राफी के साथ कोरिलेट करके पढ़िए, एक बार ज्योग्राफी भी रिवाइज हो जाएगी और आपको आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो फिर रिजर्वायर क्या है, एटमॉस्फेयर या फिर हाइड्रोस्फीयर होता है, और जो सेडिमेंट्री में होता है वो क्रस्ट होता है, अर्थ का क्रस्ट होता है रिजर्वायर। और ये जो गैसियस साइकिल के एग्जाम्पल्स कौन कौन से साइकिल में आते हैं, कौन कौन से साइकिल्स इसमें आते हैं, गैसियस साइकिल में वाटर, कार्बन, नाइट्रोजन, और सेडिमेंट्री में फॉस्फोरस, कैल्शियम और मैग्नीशियम, ठीक है। आगे देखते हैं, तो पहला है हमारा साइकिल, वो है वाटर साइकिल, या इसे हाइड्रोलॉजिकल साइकिल भी कहते हैं। तो वाटर का जो कंटिन्यूअस सर्कुलेशन होता है अर्थ से, अर्थ के एटमॉस्फेयर से, ये होता है बाय सोलर सिस्टम। तो इसका शुरू में जो ड्राइविंग फोर्स होता है वो सोलर सिस्टम होता है, सो सोलर एनर्जी से होता है, I am sorry not solar system, solar energy से, क्योंकि ये धूप से ही सब कुछ होता है। जैसे जो वाटर रिजर्वायर है कहाँ कहाँ पे है, कहाँ कहाँ पे पानी ज़्यादा स्टोर होता है, एटमॉस्फेयर में, फिर ओशियंस में, समुंदर में, फिर लेक्स में, छोटी नदियों नदियों में, सॉइल में, ग्लेशियर्स, हिमा जो ग्लेशियर्स तो सबको पता होगा जहाँ पे बहुत ज़्यादा पहाड़ पहाड़ होते हैं, पानी बर्फ़ के पहाड़ बड़े बड़े होते हैं, स्नो फील्ड्स भी वही होता है, ठीक है। तो फिर वाटर एक रिजर्वायर से दूसरे रिजर्वायर में जाता है और कौन कौन से प्रोसेस इन्वॉल्व होते हैं, इवेपोरेशन, ये सबको पता होगा, फिर ट्रांसपीरेशन, कंडेंसेशन, प्रेसिपिटेशन जिससे बारिश होती है, फिर डेपोजिशन कहीं पे जमा होना, फिर रन ऑफ, जैसे जो स्ट्रीम्स में इस तरह से जाते हैं उसे रन ऑफ बोलते हैं, ठीक है। एक एक जगह से दूसरी जगह जिसे रिसाव बोलते हैं, रिसाव के के थ्रू जाता है। फिर इन्फिल्ट्रेशन, ग्राउंड वाटर फ्लो, ये तो सबको पता ही होगा। हम आगे देखते हैं डायग्राम से ताकि हमें अच्छे से अच्छी तरह समझ आ जाए। अब जैसे यहाँ पे ये पानी है, ठीक है, यहाँ पे एक वाटर बॉडी है। अब यहाँ से ये इवेपोरेट हो रही है, यहाँ से ये भाप बन के उड़ रही है। उसके बाद कंडेंसेशन हो रहा है, फिर कंडेंसेशन की वजह से यहाँ पे ये फिर से बारिश होकर नीचे आ जाएगा पानी, फिर ये यहाँ पे प्रेसिपिटेशन हो रहा है, फिर प्रेसिपिटेशन के बाद यहाँ पे परकोलेशन, यही अंदर जो आके जाके अंदर जा रहा है सॉइल में। फिर उसके बाद इसी प्ला-, ये प्लांट्स क्या करते हैं, ट्रांसपीरेशन, जो पत्तों के थ्रू ट्रांसपीरेशन करते हैं, और इस तरह से ये पूरे फिर एटमॉस्फेयर में पहुँच जाता है। तो ये साइकिल इस तरह से कंप्लीट होती है। फिर आता है हमारा कार्बन साइकिल। कार्बन भी बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। तो कार्बन क्या करता है, ग्रीन प्लांट्स से मूव हो, ग्रीन प्लांट्स में सबसे पहले आता है, ग्रीन प्लांट्स उसको लेते हैं क्यों, फोटोसिंथेसिस करने के लिए। उसके बाद फिर ये एनिमल्स, क्योंकि प्लांट्स को एनिमल खाते हैं तो फिर ये एनिमल्स में पहुँच जाता है, ठीक है। तो फिर उसके बाद रेस्पिरेशन हो जाता है, रेस्पिरेट करते हैं एनिमल्स, उसके बाद डिकम्पोज हो जाते हैं, फिर उसके बाद ये उससे क्या होता है, फिर एटमॉस्फेयर में पहुँच जाता है। ये काफ़ी छोटा साइकिल होता है, शॉर्ट टर्म साइकिल होता है। और जब फॉसिल फ्यूल्स, सबको पता ही होगा, जो फॉसिल फ्यूल्स होते हैं उस उसके जलने पर, फॉसिल फ्यूल बर्निंग से क्या होता है, जो ये जो कार्बन होता है, जो स्टोर्ड कार्बन होता है, वो as a C carbon dioxide C O two फिर एटमॉस्फेयर में पहुँच जाता है, ठीक है। तो ये कार्बन साइकिल ख़त्म हो गया। यहाँ पे देखिए ये फोटोसिंथेसिस हो रहा है, फिर यहाँ फोटोसिंथेसिस से फोटोसिंथेसिस हो रहा है और इसे इस एज ए न्यूट्रिएंट ये ये खा रहा है, ये रेस्पिरेशन के थ्रू फिर ये कार्बन डाइऑक्साइड वहाँ छोड़ रहा है। और यहाँ पे फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो प्लांट है, प्लांट कार्बन प्लांट क्या बोलते हैं, प्लांट हाँ यहाँ पे जो ऑर्गेनिक मैटर है, यहाँ पे ये इस जो प्लांट है वो डेड डेड मतलब वो मर जाता है और ये भी यहाँ पे मर जाता है, तो फिर डिग्रेडेशन हो जाता है। डिग्रेडेशन होने के बाद फिर ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो सॉइल में चला जाता है, ठीक है। तो इस तरह से, और यहाँ पे भी ये भी मर जाता है तो भी डिग्रेडेशन होता है और फिर से कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ नीचे पहुँच जाता है। तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा। यही यही है, पहले फोटोसिंथेसिस होता है, उससे एनिमल की तरफ जाता है, एनिमल मर गया तो उसका वेस्ट मटेरियल डिग्रेड होता है और सॉइल में पहुँच जाता है, ये मर गया तो भी चला जाता है सॉइल में, कार्बन डाइऑक्साइड पहुँच जाता है। और एनिमल्स जब रेस्पिरेशन करते हैं उसके थ्रू भी कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में पहुँचता है और फिर बाद में कार्बन डाइऑक्साइड फोटोसिंथेसिस के सिंथेसिस के लिए अवेलेबल हो जाता है, ठीक है। तो फिर अब आता हम आगे पढ़ते हैं नाइट्रोजन के बारे में। तो जो amount of nitrogen fixed by man, ठीक है, जो इंडस्ट्रियल प्रोसेस के वजह से जो नाइट्रोजन बढ़ रहा है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो उसके वजह से एक डिसबैलेंस आ रहा है, ये जो बैलेंस होता है नाइट्रोजन का वो डिस्टर्ब हो जा रहा है, डिसबैलेंस हो रहा है। तो इसकी वजह से एसिड रेन हो रहा है, यूट्रोफिकेशन हो रहा है, हार्मफुल एल्गल ब्लूम, पता ही होगा आपको, जैसे कोई तालाब हो गया वहाँ पे बहुत सारे एल्गे अगर हो जाते हैं तो फिर इतने एक एक लेवल में इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि तालाब उसी से भर जाता है और जो सनलाइट है अंदर नहीं जा पाती है, ठीक है। तो हम आगे पढ़ेंगे ये क्या हो रहा है। तो हाँ, तो ये अब हम देखते हैं नाइट्रोजन साइकिल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट साइकिल है, ठीक है।
ध्यान दीजिए, तो it is one of the primary nutrients. और ये डीएनए, मैंने जब साइंस की क्लास ली थी उसमें बताया था नाइट्रोजन बेसिस होते हैं, तो फिर उस इसलिए ये डीएनए का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। ये क्लोरो क्लोरोफिल में भी प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल फोटोसिंथेसिस के लिए चाहिए होता है, और प्रोटीन्स, ठीक है, प्रोटीन्स का भी पार्ट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है बाकायदा। फिर रहता है ये काफ़ी अबेंडेंटली एटमॉस्फेयर में होता है, पता ही होगा सबको कितना परसेंट होता है नाइट्रोजन अवेलेबल है एटमॉस्फेयर में। फिर भी ये स्केर्स रिसोर्स माना जाता है क्योंकि ये उस फॉर्म में नहीं होता, ठीक है, तो जिस फॉर्म में हमें यूज़फुल है उस फॉर्म में ये अवेलेबल नहीं होता। फिर only in ammonium form it can be use by plants. फिर आ, फिर आता है तो जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस को जिससे कि रिसाइकल होता रहता है उसे कहते हैं नाइट्रोजन साइकिल। अब नाइट्रोजन साइकिल में पहला है नाइट्रोजन फिक्सेशन। अब देखिए हर एक स्टेज में यहाँ पे बैक्टीरियाज की बहुत इंपॉर्टेंस है, आपको ये याद रखना पड़ेगा। पहला स्टेज है हमारा नाइट्रोजन फिक्सेशन। इसमें क्या होता है, नाइट्रोजन को यूजेबल फॉर्म में, ऐसे फॉर्म में जिस फॉर्म में हमें हम यूज़ कर सकें उस फॉर्म में कन्वर्ट होते हैं। एक तो एक, एक तो तरीका है लाइटनिंग स्ट्राइक्स का, ठीक है, जो, जो क्या बोलते हैं बादल गरजते हैं, बादल से जो बिजली निकलती है, और दूसरा एक बैक्टीरिया जिसका नाम है डायजोट्रोफ्स। अब डायजोट्रोफ्स आप क्या करते हैं, इनमें नाइट्रोजन एंजाइम होता है। ये क्या, ये, ये जो, जो गैसियस नाइट्रोजन एन टू है उसके साथ हाइड्रोजन को मिलाता है, उससे ज़्यादा उससे जाके ये क्या बनता है, अमोनिया। अमोनिया मतलब होता है एन एच थ्री, ठीक है। तो ये इसमें ज़्यादा केमिस्ट्री आपको ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं, बस मैं आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बना बता रही हूँ। नाइट्रोजन प्लस हाइड्रोजन बनता है तो फिर जाके अमोनिया बन जाता है। ये काम होता है हमारे डाइजोट्रोफ्स का, इसे नाइट्रोजन फिक्सेशन बोलते हैं। फिर आता है हमारा अमोनिफिकेशन। अमोनिफिकेशन में क्या होता है, प्लांट्स और एनिमल जब मर जाते हैं, हैं, ठीक है, तो फिर बाद में जो इनऑर्गेनिक, I am sorry organic जो नाइट्रोजन होता है वो फिर से सॉइल में आ जाता है, ठीक है, डिकम्पोजिशन होके। उसके बाद जो बैक्टीरिया या फिर जो फंजाई जो सॉइल में होते हैं वो क्या करते हैं, इस अमोनियम, इसे अमोनियम में बना देते हैं और उसे मिनरलाइजेशन प्रोसेस बोलते हैं। फिर आता है प्रोसेस असिमिलेशन। असिमिलेशन मतलब फैलाना। तो जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स पता ही हमें कौन है अभी तक, ये क्या करते हैं, ये जो गैस होती है, take in the gas, gas from soil with the help of the roots, जो रूट्स में प्रेजेंट होता है जो डिकम्पोजिशन की वजह से उसे ले लेते हैं as in the form of amino acid. ये एमिनो एसिड मतलब आगे जाके जब ज़्यादा बड़े होते हैं तो क्या बनते हैं, प्रोटीन्स बनते हैं। Amino acid, nitrites ions, nitrate ions and ammonium ions, ठीक है। तो नाइट्रेट, नाइट, नाइट्रेट तो N O three, N O three ये होता है और ये एन ओ टू माइनस ये होता है नाइट्राइट, ये हो गया नाइट्राइट और ये हो गया एन ओ थ्री हो गया नाइट्रेट, ठीक है। और अमोनियम हो गया एन एच एन एच फोर प्लस, ठीक है। तो ये हमारा अमोनियम आयन हो गया। तो इस, इस, इस फॉर्म में ये अवेलेबल होता है। फिर से बोल रहा हूँ, केमिस्ट्री की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बस ये बता रही हूँ। तो इन फॉर्म्स में ये फूड साइकिल में एंटर करता है, ठीक है। एसिमिलेशन हो रहा है ना, तो रूट्स ले रहा है, तो रूट्स लेने के बाद क्या होता है, प्लांट में जाता है, वो प्लांट को फिर क्या करते हैं, एनिमल्स खाते हैं। तो इसी तरह से ये फ्रूट साइकिल में एंटर होता है। फिर प्रोसेस आता है हमारा नाइट्रिफिकेशन। नाइट्रिफिकेशन में क्या होता है, जो अमोनिया होता है वो नाइट्रेट में कन्वर्ट होता है, फिर से एक बैक्टीरिया की हेल्प में, ठीक है। तो नाइट्राइट्स, हाँ, तो nitrites are formed by the oxidation of ammonia by the help of Nitrosomonas bacteria, ठीक है। फिर आता है नाइट्रेट, नाइट्राइट्स को कन्वर्ट किया जाता है नाइट्रेट में। ये कौन करता है, ये भी, ये, ये भी एक बैक्टीरिया करता है जिसे कहते हैं नाइट्रोबैक्टर। सो ये जो कन्वर्जन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्लांट्स के लिए, क्योंकि इससे अमो-, क्या होता है कि जो अमोनिया होता है वो एक तरह से हार्मफुल होता है प्लांट्स के लिए। तो इसलिए ये जो कन्वर्जन है nitrate to nitrite, nitrite to nitrate, ये इंपॉर्टेंट है। फिर आता है डीनाइट्रिफिकेशन। इससे क्या होता है, नाइट्रोजन साइकिल पूरी कंप्लीट होती है। जो नाइट्राइट्स होते हैं ये रिड्यूस होकर फिर से इनर्ट नाइट्रोजन बन जाते हैं। नाइट्रोजन गैस मतलब ये जो ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में अवेलेबल होता है ना एन टू, इस तरह से ये फिर से अवेलेबल हो जाते हैं। This is done by bacterial species. इनका नाम क्या है, Clostridium, Pseudomonas and in the presence of oxygen. तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये डीनाइट्रिफिकेशन परफॉर्म करते हैं। देखिए अब ये जल्दी से ये, अ, नाइट्रोजन साइकिल एक बार फिर से देख लेते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन हो रहा है बाय द बैक्टीरिया, यहाँ पे हो रहा है, ये अमोनिया बन जा रहा है, फिर नाइट्रिफिकेशन हो रहा है, नाइट्रिफिकेशन से नाइट्राइट, नाइट्राइट बन रहा है, फिर नाइट्रिफिकेशन से क्या हो रहा है, फिर ये नाइट्रीफाइंग, नाइट्री, नाइट्राइफाइंग बन रहा है, तो इससे नाइट्रेट बैक्टीरिया, नाइट्रेट, हाँ नाइट्रेट आयन बन रहा है। उसके बाद ये देखिए एसिमुलेशन हो रहा है, फिर ये प्लांट, प्लांट के थ्रू जा रहा है और प्लांट से फिर ये एनिमल जा रहा है, फिर डिकम्पोजिशन हो रहा है, ये अमोनियम आयन बन रहा है और ये प्रोसेस है अमोनिफिकेशन। और यहीं पे देखिए नाइट्रोजन फिक्सेशन कैसे हो रहा है, बाय लाइटनिंग, और यहाँ से फिर ये जो नाइट्रेट हो गया, नाइट्रेट आयन है, ये डीनाइट्रिफिकेशन होके फिर ये एटमॉस्फेयर में अवेलेबल हो गया, ठीक है, सिंपल है ये। अब ये देखिए ये काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जा रहा है, तो मैं आप, मैं ये जो सर का जो स्निपेट है Vysh सर का, वो आप एक बार देख लीजिए, इससे आपको अच्छी तरह ये रट लीजिए, याद रहेगा एग्जाम से पहले। और ये, ये जो कुछ कुछ दिए हुए हैं ये बुक में भी नहीं है, तो ये लेकिन क्वेश्चंस पूछे गए इसलिए सर ने इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है। तो आप ये सब याद रखिए, एक बार अच्छे से आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेके रखिए, ठीक है। फिर आता है क्या आप जानते हैं जो पाइथन्स होते हैं, पाइथन्स एक तरह का सांप होता है, तो ये कंस्ट्रिक्टर कहलाते हैं। कंस्ट्रिक्टर मतलब वो एकदम दबोच लेते हैं, तो जो भी उनके जो प्रे होते हैं, मतलब जो जिसका शिकार करते हैं उसे एकदम से दबोच लेते हैं। जो हर सांस के साथ फिर क्या होता है, वो जब तक वो सांस लेना बंद नहीं करता और जो शिकार होता है, हाँ, जो शिकार होता है जब तक वो एकदम पूरी तरह से उसका उसके दिल की धड़कन बंद बंद नहीं होती, दिल बंद नहीं हो जाता, मतलब वो मर नहीं जाता, तब तक उसे दबा देता है और जैसे ही वो मर जाता है तो फिर उसे पूरी तरह से वो निगल जाता है, ठीक है। तो जो ये सांप होता है ये हर तरह हर चीज़ को पचा सकता है, उसके उसके पेट में हर चीज़ को पचा लगता है, सिर्फ एक ये जो फर होता है ना, फर और फेदर्स, मतलब फेदर्स तो आपको पता हो पंख होते हैं और फर वो होते हैं जो जैसे हम देखते हैं कोई भी भालू ये सब हो गया, उसके ऊपर एक बहुत मुलायम सी जिसके स्वेटर ये सब भी बनाए जाते हैं उसे फर बोलते हैं, ठीक है। उसे बस ये नहीं पचा सकता। फिर आता है सेडिमेंट्री साइकिल। अभी तक हमने गैसियस साइकिल पढ़ा, अब हम पढ़ रहे हैं सेडिमेंट्री साइकिल। तो पहला है फॉस्फोरस साइकिल, और ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था क्योंकि इस साल इस पर एग्जाम आया है, एग्जाम में क्वेश्चन ये आया है। तो फॉस्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम ये सर्कुलेट करते हैं बाय द सेडिमेंट्री साइकिल, ठीक है। फिर जो फॉस्फोरस होता है वो कैसे मूव करता है, through rocks, water water, soil and sediments और ऑर्गेनिजम्स के थ्रू, इन ये सारे वेरियस मीन्स के थ्रू वो होता है। और देखिए एग्जाम में क्या आया था, वेदरिंग ऑफ रॉक्स किसमें इन्वॉल्व होता है, तो इसमें इन्वॉल्व होता है। तो फिर रेन और weathering of rocks causes release of phosphate ion, phosphate ion होता है, ठीक है, पी ओ फोर, ये फॉस्फेट आयन बोलते हैं इसको। और अदर मिनरल्स, इस ये जो मिनरल्स हैं वो बाहर, वो क्या बोलते हैं, रिलीज हो जाते हैं। फिर बाद में ये जो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट है ये क्या होता है, ये सॉइल में डिस्ट्रीब्यूट होता है। ऑब्वियसली जब रेन होगा, रेन ये सबसे नीचे आएगा तो डिस्ट्रीब्यूट होगा। फिर क्या होता है, उसे प्लांट्स ले लेते हैं, जो इन इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को सॉइल सॉइल में आ जाता है, तो सॉइल में आने के बाद प्लांट्स उसे ले लेते हैं। फिर प्लांट्स क्या करते हैं, प्लांट्स को फिर क्या करते हैं, एनिमल्स खाते हैं, तो फिर ये से एनिमल्स में चला जाता है और फिर बाद में ये डीएनए में चला जाता है। और मैंने डीएनए के चैप्टर में पढ़ा था, फॉस्फेट बैकबोन भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एक बहुत ही अच्छा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट होता है डीएनए का, ठीक है। तो फिर उस तरह से ये डीएनए में चला जाता है और फिर जब वो प्लांट और एनिमल मर जाता है फिर वो सॉइल में आ जाता है, ठीक है। फिर है ये देखिए, और जब विद इन द सॉइल जो ऑर्गेनिक फॉर्म ऑफ फॉस्फेट होता है ना, ये भी अवेलेबल होता है। ये कैसे होता है, ये animals, I am sorry bacteria के थ्रू, जो कि ऑर्गेनिक मैटर को इनऑर्गेनिक मैटर में ब्रेक डाउन कर देते हैं और इसे मिनरलाइजेशन प्रोसेस कहते हैं। फिर जो फॉस्फेट जो सॉइल में होता है ये फिर से पानी में, पानी के थ्रू, ठीक है, या पानी के थ्रू ये समुंदर ये सब में चले जाता है। मतलब ये साइकिल को एक तरह से एक्सप्लेन कर रहा है किस तरह से यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ चला जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा का, बहुत सारे मीन्स हो सकते हैं, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। सो, फिर बाद में ये कहाँ होता है, ये ये जो पानी में जब समुंदर में चला जाता है, नीचे सेडिमेंट मतलब बैठ जाता है और फिर वो काफ़ी टाइम तक वहाँ पे बैठे रहते हैं, तो ये भी एक रिजर्वायर, इसे इसलिए इसे सेडिमेंट्री कहते हैं। तो फिर जो quantity of phosphorus in soil are Generally small and this this often limits the plant growth, ठीक है। तो ये वैसे तो ये काफ़ी कम स्मॉल कम अमाउंट में होता है और इसीलिए क्या होता है कि जो इसे ना एज अ फर्टिलाइज़र यूज़ किया जाता है फार्म लैंड में, और ये फर्टिलाइज़र के रूप में यूज़ करते हैं, इसीलिए क्या धीरे धीरे ये फिर बाकी पानी में भी आने लगता है, सॉइल में भी आने लगता है, ठीक है। और इसके बाद फिर क्या होता है, जो एनिमल्स होते हैं ये फॉस्फेट को ऑब्जॉर्ब करते हैं, कैसे, प्लांट्स को खाकर, ठीक है। तो जब फार्म लैंड में आया तो ऑब्वियसली वो प्लांट्स में आएगा, प्लांट्स के थ्रू एनिमल्स में आएगा। इस तरह से साइकिल कंप्लीट हो जाती है। यहाँ पे एक बार फिर से जल्दी जल्दी देख लेते हैं। यहाँ पे वेदरिंग ऑफ रॉक्स हो रही है, उसके थ्रू ये या यहाँ पे आ रहा है और फिर यहाँ पे फॉस्फेट एक तो एक तो या तो ये अंदर जाके अंडरग्राउंड रिजर्वायर बन जा बना लेगा, फॉस्फेट रिजर्व बन जाएगा, या फिर हम तो या फिर ये यहाँ पे आकर सेडिमेंट बना लेगा, under water phosphate reserve reservoir बना लेगा, ठीक है। और अगर यहाँ पे ये रिजर्व बन गया तो फिर ये क्या होगा, इसे प्लांट्स ले लेंगे, प्लांट्स के थ्रू फिर ये एनिमल में चला जाएगा, एनिमल से फिर डिकम्पोजिशन हो जाएगा इसका। और फिर यहाँ यहाँ पे अगर रिजर्व रह गया तो फिर ये लीचिंग, लीचिंग के मतलब रिसाव के थ्रू पानी में चला जाएगा फिर से, ठीक है। और फिर यहाँ पे ये एज ए रिजर्व बन जाएगा और फिर बाद में बाद में ये अपलिफ्ट हो जाएगा, मतलब ये बाद में फिर वो फिर ऊपर की तरफ आएगा और ये कैसे आएगा ये बताया गया है, ठीक है। फिर उसके उसके बाद ये फिर रॉक्स में फिर चला जाएगा। और यहाँ पे देखिए फा, फा, फार्मलैंड में जैसे दिखाया गया था तो रन ऑफ के थ्रू ऐसे इस तरह से ये आके भी फिर से पानी में मिल जाता है। तो ये फॉस्फोरस साइकिल हो गया। फिर हमारा है सल्फर साइकिल। अब सल्फर साइकिल में क्या होता है, इसके जो सल्फर के रिजर्वायर कौन कौन से हैं, सॉइल एंड सेडिमेंट्स, ठीक है। और उनमें ये एक तो ऑर्गेनिक फॉर्म में कौन कौन से फॉर्म में अवेलेबल होता है, एज अ कोल, ऑयल और पीट। और इनऑर्गेनिक फॉर्म क्या हो गए, pyrite rock and sulphur rock, ठीक है। फिर ये जो इनके दो फॉर्म्स होते हैं मेनली, कौन से फॉर्म में, अब जैसे सल्फर है एस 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 इस फॉर्म में तो हमेशा नहीं अवेलेबल रहेगा ना, एलिमेंटल फॉर्म में अवेलेबल नहीं रहेगा, तो इसीलिए सल्फेट एस ओ फोर, ठीक है, और sulphide S S two, okay sulphide के सल्फाइड एस फाइव, ठीक है, एस इस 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 फॉर्म में ये अवेलेबल रहेगा और ऑर्गेनिक सल्फर के फॉर्म में ये अवेलेबल रहता है, सल्फेट, सल्फाइड और ऑर्गेनिक सल्फर। फिर ये क्या होता है, यहाँ पे भी वेदरिंग इन्वॉल्व होती है क्योंकि ये सेडिमेंट्री है, तो ये वेदरिंग और इरोजनल रन ऑफ, ठीक है, मतलब ज़मीन ज़मीन के थ्रू इस तरह से रन ऑफ होता है उसके थ्रू, और डिकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर। तो ये तीन फिर से इसके भी वही तरीके हैं, weathering of rock, erosional run off और डिकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर। फिर ये जो टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक ECOSYSTEM में इन सॉल्ट फॉर्म, ठीक है, सॉल्ट फॉर्म में अवेलेबल होता है।
फिर बाद में जो सल्फर साइकिल है ये मोस्टली सेडिमेंट्री होता है, लेकिन एक तो ऐसा नहीं कि एकदम सिर्फ सेडिमेंट्री होता है, मोस्टली ज़्यादा ज़्यादातर ये सेडिमेंट्री ही होता है, एक्सेप्ट ये जो दो फॉर्म होते हैं ना, हाइड्रोजन सल्फाइड और सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन सल्फाइड, ये दो फॉर्म होते हैं, ये गैशियस कंपोनेंट होते हैं, अदरवाइज ये सेडिमेंट्री ही होता है। फिर क्या आता है, जो सल्फर होता है वो एटमॉस्फेयर में कैसे एंटर करता है, थ्रू वोल्केनिक इरप्शंस, जो ज्वालामुखी होता है उसमें लावा ऐसे निकलता है तो उससे उसके थ्रू एटमॉस्फेयर में जा सकता है। फिर फॉसिल फ्यूल कंबशन में, ठीक है, फॉसिल फ्यूल जब जब बर्न होते हैं, और फिर डिकम्पोजिशन में, सेम ही हो गया ये भी। फिर बाद में एटमॉस्फेरिक जो सल्फर डाइऑक्साइड होता है वो अर्थ में कैसे आता है, अर्थ में आता है ये थ्रू रेन वाटर, और रेन वाटर कैसे, वहाँ पे भी एसिड रेन बताया गया, एसिड रेन के थ्रू ये आता है, उसमें सल्फ्यूरिक एसिड होता है, इसलिए उसे एसिडिक रेन कहा जाता है। फिर क्या हो गया, sulphur in the form of sulphate is taken up by plants, फिर से ये प्लांट ले लेता है और प्लांट्स के थ्रू फिर ये एनिमल में आता है, एनिमल के बाद फिर जब एनिमल या फिर प्लांट मर जाता है तो फिर ये सॉइल में आ जाता है और डिकम्पोज हो जाता है, ठीक है। तो यही है साइकिल। यहाँ पे भी हम देख लेते हैं, यहाँ पे वॉल्कनाइजेशन हो रहा है और यहाँ पे प्रेसिव, यहाँ पे देखिए वेदरिंग ऑफ रॉक्स हो रही है, तो ये ये इस तरह से यहाँ पे सल्फेट आयन आ जा रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पे ये, यहाँ पे ये सेडिमेंट बन जा रहा है क्योंकि ये सेडिमेंट्री है। फिर उसके बाद जब फॉसिल फ्यूल्स का बर्न होता है, और यहाँ पे देखिए जब फॉसिल फ्यूल बर्न होता है फिर से जाके ये एटमॉस्फेयर में चल जाता है। और अब यहाँ से अगर यहाँ से हमें देखना है तो प्लांट अपटेक कर लेते हैं ऑर्गेनिक सल्फर को, अपटेक करने के बाद फिर क्या होता है, ये इस तरह से ये साइकिल कंप्लीट हो जाती है। यहाँ पे जो बैक्टीरियल रिडक्शन हो जाता है उससे सल्फाइड, हाइड्रोजन सल्फाइड बन जाता है, ठीक है। तो ये इस तरह से ये साइकिल चलती रहती है। फिर आता है, आप क्या आप जानते हैं फर पिकिंग, जो ये जो हमने देखा होगा जो बंदर होते हैं वो जुए निकालते रहते हैं दूसरे बंदरों से। तो ये जो होता है ये ऐसा नहीं होता कि साफ करने के लिए अपने आप को, ऐसा नहीं होता। वो क्या करता है, ये इनका एक सोशल कम्युनिकेशन, मतलब जैसे गप्पे मारने का एक तरीका होता है, तो वो वो इस तरह से बॉन्डिंग करते हैं। ये जो जो जुए निकालने की ये जो चीज़ होती है, ये इनकी जो आदत होती है उससे ही एक सोशल बॉन्डिंग डेवलप करते हैं अपने ग्रुप में, ठीक है। बस यही बताया गया। फिर इकोलॉजिकल सक्सेशन, ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और ये आई थिंक लास्ट कॉन्सेप्ट है इस चैप्टर का। तो ये देखिए सक्सेशन में क्या होता है, ये एक यूनिवर्सल प्रोसेस है, ठीक है, ये पूरे यूनिवर्स में होता है। ड्राई डायरेक्शनल मतलब ये एक डायरेक्शन में होता है इन वेजिटेशन। वेजिटेशन आपको पता होगा वनस्पति, तो ये वनस्पति में जो चेंजेस आते रहते हैं on over and over ecological time scale, ठीक है, टाइम के टाइम के साथ साथ चेंज होते रहता है। तो ये जो सक्सेशन है वो प्रोग्रेसिव होता है, मतलब ये अच्छा ही होता है आगे बढ़ने के लिए। उससे क्या होता है, एक रिलेटिव रिलेटिवली स्टेबल, स्टेबल मतलब एकदम एक स्थिर क्लाइमैक्स कम्युनिटी बनाता है थ्रू सीरीज, ठीक है। ये सीरीज मतलब एक टर्न ऑफ एक मतलब इवेंट्स को बोला जाता है, ठीक है। ये सीरीज भी इंपॉर्टेंट है, ये टर्म आप याद रखिए। तो सीरीज के थ्रू क्या होता है, चेंजेस आते रहते हैं और ये चेंज चेंजेस ज़रूरी होते हैं और अच्छे भी होते हैं ताकि एक क्लाइमैक्स कम्युनिटी बन सके। तो पायनियर कम्युनिटी क्या होती है, जो एक जगह में जब सक्सेशन हो रहा है तो वहाँ पे जो सबसे पहला जो प्लांट जिस तरह जो भी बनता है उसे वहाँ पे वहाँ की पायनियर कम्युनिटी कहते हैं। तो इससे क्या होता है, it is characterise by increase productivity, इससे प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है। इससे जो नाइट न्यूट्रिएंट है एक रिजर्वायर से दूसरे रिजर्वायर में, जैसे हमने अभी साइकिल्स देखा था, होता है। उसके बाद इससे डाइवर्सिटी उस ECOSYSTEM की बढ़ती है। नीश डेवलपमेंट, नीश हमने देखा ही था कैसा क्या होता है, पिछले चैप्टर में हमने देखा था नीश, नीश डेवलपमेंट होता है। उसके बाद increase complexity in food webs, ठीक है। फिर टाइप्स क्या हैं इको, इकोलॉजिकल सक्सेशन के, primary succession, secondary succession. Primary succession slow होता है और ठीक है, और जहाँ ऐसी जगह होता है जहाँ पे पहले लिविंग ऑर्गेनिजम्स नहीं थे। वहीं जो सेकेंडरी सक्सेशन होता है वो ऐसा होता है पहले वहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहे होंगे, लेकिन क्योंकि कोई इन्वायरमेंटल डिस्टर्बेंस हो गई उसकी वजह से वो ख़त्म हो गया, ठीक है। और ये जो क्योंकि वहाँ पे पहले कुछ था तो इसीलिए वहाँ पे सक्सेशन होना आसान, मतलब रिलेटिवली फास्ट, मतलब प्राइमरी सक्सेशन से कंपेयर करें तो फास्ट होता है। जो क्योंकि जो प्राइमरी सक्सेशन, सक्सेशन में वहाँ पे पहले से कुछ नहीं था तो वहाँ पे धीरे धीरे बनने में काफ़ी सालों साल लग जाते हैं, जैसे आ, कुछ हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स लग जाते हैं, लेकिन सेकेंडरी सक्सेशन कंपैरेटिवली कम हो, कम टाइम लगता है, ठीक है। तो difference between primary and secondary succession, the secondary succession start on a well developed area, क्योंकि वहाँ पे पहले से, पहले से कुछ था, तो जब वहाँ पे पहले से लिविंग फॉर्म था तो वहाँ पे सॉइल भी पहले से रहा ही होगा, ठीक है। तो इसीलिए जो सेकेंडरी है वो फास्ट होता है। और ये, और ये भी बताया गया कि जैसे जो प्राइमरी सक्सेशन है उसे होने में हंड्रेड्स ऑफ ईयर लग जाते हैं, ये भी मैंने बताया था। तो यहाँ पे एक कंपैरिजन के लिए दिया हुआ है, आप जल्दी जल्दी से मैं पढ़ देती हूँ, इसमें ज़्यादा है नहीं कुछ, लेकिन ये बस एक कंपैरिजन के लिए ताकि हमें आगे जाके याद रहे। तो ये जो प्राइमरी सक्सेशन होता है बेयर रॉक में, वहाँ पे कुछ नहीं होता, वहाँ पे होता है बेयर रॉक में, और ये फॉर्म्ड जहाँ पे before plant can grow, soil must be formed, मतलब पहले तो वहाँ पे सॉइल आना चाहिए, उसके बाद जाके तो प्लांट वहाँ पे ग्रो होंगे। और it would occur after lava cools, ठीक है, जहाँ पे वोल्केनिक ज्वालामुखी की वजह से जो लावा होता है वो ठंडा हो जाता है, उसके बाद वो रॉक बनता है। फिर जो पायनियर स्पीसीज मैंने बताया था क्या होते हैं, लाइकन्स और मॉस होते हैं, वहाँ पे पहले से कोई प्रीवियस लाइफ नहीं होती है। और would occur after glacial retreat, ठीक है, ग्लेशियल रिट्रीट्स आपको पता ही होगा, जो ग्लेशियर्स होते हैं वो हट के जब उसके अं-, अंदर जो रॉक होता है उसे एक्सपोज करने लगे तब जाके वहाँ पे बनता है। सेकेंडरी सक्सेशन में क्या होता है, सॉइल पहले से प्रेजेंट होता है और वहाँ पे जैसे फॉरेस्ट फायर की वजह से हो सकता है वहाँ पे ऐसा कुछ एनवायरमेंटल डिस्टर्बेंस हुआ होगा जिसकी वजह से वहाँ पे वो हैबिटेशन चला गया होगा। फिर ग्रासेस आर फर्स्ट, क्योंकि वहाँ पे सॉइल तो और होती है तो सबसे पहले ग्रासेस मोस्टली वहाँ पे फॉर्म होते हैं। And it occurs in area where organism previously lived, ये भी बताया गया था, ठीक है। और would occur after land is cleared by humans, ठीक है। फिर इससे इन, इन सक्सेशन से होता क्या है, क्लाइमैक्स कम्युनिटी बनती है, shrubs and herbs ट्रीज मतलब ये छोटे छोटे ये ट्रीज बन वहाँ पे ग्रो होना स्टार्ट करते हैं और over a period of time ये होता है। अकर्स मतलब लंबा, इसमें ये सब दोनों सक्सेशन में, हर दोनों सक्सेशन में ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन कंपेरेटिवली प्राइमरी सक्सेशन को ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है। फिर ये यहाँ पे बस ये समझाया गया पिक्चर के थ्रू, आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि यहाँ पे तो फॉरेस्ट फायर हुआ होगा और यहाँ पे सॉइल का फॉर्मेशन नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो मॉइसस लाइकन्स यहाँ के पायनियर स्पीसीज हैं, पायनियर कम्युनिटी हो गया, ठीक है। सॉइल यहाँ पे नहीं है पहले से और यहाँ पे सॉइल है, बस यही है। फिर देखिए एलोजेनिक सक्सेशन और ऑटोजेनिक सक्सेशन, हमें हमें इसमें एक ही चीज़ याद रखनी है, जो एलोजे ऑटोजेनिक मतलब अपने आप जो हो रहा है, ठीक है। तो ऑटोजेनिक मतलब अपने आप, तो ऑटोजेनिक में जो मेन मेन फैक्टर है वो है बायोटिक फैक्टर्स की वजह से ये जो सक्सेशन होती है उसे ऑटोजेनिक बोलते हैं, और जो एबायोटिक फैक्टर्स की वजह से होती है सक्सेशन उसे कहते हैं, एबायोटिक की वजह से होती है उसे कहते हैं एलोजेनिक सक्सेशन, ठीक है। बस इसमें अब हमको याद यही रखना है। फिर autotrophic succession and heterotrophic, autotrophs heterotrophs आपको पता ही होगा, अभी तक आपको अच्छे से समझ में आ ही गया होगा। ऑटोट्रॉफ्स मतलब ग्रीन प्लांट्स और हेटेरोट्रॉफ्स मतलब आ, वो क्या बोलते हैं कंज्यूमर्स, ठीक है, जो ऑटोट्रॉफ्स को खाते हैं, जो अपना खाना खुद नहीं बता बनाते हैं। तो फिर यहाँ पे क्या गया, जो भी जो it's a wide spread wide spread type type in nature that begins predominantly inorganic environment. और यहाँ पे क्या होता है, हेटेरोट्रॉफिक में क्या होता है, ऑर्गेनिक एनवायरनमेंट होता है। यहाँ ऑटोट्रॉफिक में इनऑर्गेनिक, फिर ऑटोट्रॉफिक में हेटेरोट्रॉफिक में ऑर्गेनिक, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या बताया गया, ऑटोट्रॉफिक में it is characterized by early and continued continued dominance by autotrophic organisms like green plants, और energy flow is maintained indefinitely, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ग्रीन प्लांट्स होते हैं तो एनर्जी फ्लो वहाँ पे बनी रहती है। एंड ग्रेजुअल इंक्रीज, ठीक है, gradual increase in the organic matter content support the energy flow. तो क्योंकि वहाँ पे ऑटोट्रॉफ्स होते हैं तो वहाँ पे एनर्जी बढ़ती रहती है, लेकिन हेटेरोट्रॉफ्स लगभग इसका उल्टा ही हो जाता है। It is characterized by dominance of heterotrophs, ठीक है। एग्जाम्पल्स क्या है, बैक्टीरिया, फंजाई, एनिमल्स। और in this case environment is predominantly organic, ये मैंने बताया था, ये इसका डिफरेंस है इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक। फिर बाद में देखते हैं, हाँ फिर देखते हैं एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि सीवेज कहीं कहीं पे मतलब थोड़ा एक वाटर बॉडी है, वहाँ पे सीवेज भरा हुआ है, ठीक है, तो ऐसी जगह में ये ये और हेटेरोट्रॉफिक सक्सेशन हो सकता है। लेकिन धीरे धीरे क्या होती है, एनर्जी डिक्लाइन होती रहती है, क्योंकि वो ऑटोट्रॉफिक नहीं है तो वहाँ पे एनर्जी डिक्लाइन होती रहती है। अगर बाहर से कोई ऑर्गेनिक मैटर ला दे या फिर अगर ऑटोट्रॉफिक रेजीम मतलब ऑटोट्रॉफिक वहाँ पे प्लांट्स उगना शुरू हो जाए तो वहाँ की एनर्जी फिर से बढ़ सकती है, नहीं तो वहाँ पे एनर्जी घटती रहेगी। ये इसका मीनिंग है। फिर सक्सेशन, यहाँ पे ये बताया गया succession middle of the continent, कोई एक द्वीप हो गया, कॉन्टिनेंट हो गया, उसके बीच में जो सक्सेशन है वो जल्दी जल्दी होगा, क्योंकि वहाँ पे जो भी चीज़ें चाहिए, जो प्रोपेगुल्स मतलब जो भी पहले से चाहिए वो वहाँ पे अवेलेबल होगा, जो जैसे कि सीड्स ऑफ प्लांट ये सब वहाँ पे जल्दी पहुँचेगा, तो इसलिए वहाँ पे जो क्लाइमेक्स कम्युनिटी हो जाए उसे रीच करने में जल्दी टाइम लगेगा, ये इसमें बताया गया है। अब ये आपके रिवीजन के लिए है, आप स्क्रीनशॉट्स ले लीजिए, तो एक बार बस मैं दिखा देती हूँ, या ये अच्छे से मतलब आपके रिवाइज हो जाएगा, इसे आप इसलिए मैंने ये दिखाया है। प्राइमरी सक्सेशन में क्या है, development of plant community based on barren land, और ठीक है, और यहाँ पे सेकेंडरी सक्सेशन में development of plant community on disturbed land. फिर ऑटोजेनिक में क्या होता है, बायोटिक फैक्टर्स, बायोटिक कंपोनेंट्स की वजह से होता है, और एलोजेनिक होता है एबायोटिक कंपोनेंट्स की वजह से। फिर ऑटोट्रॉफिक में क्या होता है, organ medium, medium is rich in inorganic substances, ठीक है, इनऑर्गेनिक से फिर जाके तो बनेगा। और हेटरोट्रॉफिक में क्या होता है, rich in medium is rich in organic substances. तो इससे के साथ ये चैप्टर खत्म हो जाता है, आप लोग ये चैप्टर पढ़िए, ठीक है। तो फिर इसके साथ ये चैप्टर खत्म होता है। तो यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू, और Vysh IAS को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए। Okay, thank you, bye.